हमारे देश के मंदिर और तिर्थ अस्तल कई रहस्यों को समेटे हुएं जिनका आज तक राज नहीं खुल सका है केरल के कासगोड इस्थित अनन्दपुर नाम का मंदिर है जिसकी कई साल से एक मगरमच रखवाली कर रहा है मगरमच का नाम बविया है और उसे मंदिर का पुजारी कहा जाता है मंगलबार को या मगरमच अचानक मंदिर में प्रवेश कर गया बताया जा रहा है कि ये अनोखा दृष पहली बार देखने को मिला है जिसे देखकर कई लोग हैरान रह गए फिर पुजारी के कहने पर मगरमच तलाब में चला गया बविया नाम का या मगरमच साकाहरी है और कई साल से मंदिर के तलाब में रह रहा है बबिया ने मंदिर के अंदर प्रवेश किया था जिसकी तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल हो चुकी है माना जाता है कि यह मगरमच शाकाहारी है और किसी को भी नुकसान नहीं पहुचाता हाला कि या बात कोई नहीं जानता कि बबिया मंदिर के तालाब में कैसे आया और या नाम उसे किस ने दिया ऐसी मानेता है कि मगरमच मंदिर के तालाब में 70 वर्सों से भी अधिक समय से रह रहा है और कभी किसी से हिंसक वैभार नहीं किया बविया खाने में मंदिर का प्रशाद ग्रहन करता है उसे हर रोज पुजा के बाद दिया जाता है जब पुजारी उसे बुलाते हैं तब वो तालाब से बहार आता है मंदिर के करमचारी का कहना है कि पुजारी दिन में दो बार बविया को प्रशाद देते हैं वो हर बार चावल के गोले खाता है मंदिर के पुजारी का मानना है कि तालाब में धेर सारी मचलिया है और उन्हें यकीन है कि बबिया कभी उनका शिकार नहीं करता पुजारी का और इस बबिया का अनोखा कनेक्शन देखते ही बनता है इस वीडियो में फिलाल इतना ही बागी खबरे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले